हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bsc Bio Wallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपके साथ bsc 4thsem यानी कि बॉटनी के सिक्स्थ यूनिट के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको जो है कि दिया। आज इस लेक्चर में हम लोग bsc 4thsem के नए यूनिट के साथ आए हैं, यानी कि सेवेंथ यूनिट के साथ, जिसका नाम है pharmacognosy. ठीक, pharmacognosy क्या होता है इसके बारे में इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूँ। स्टूडेंट, हम आशा करते हैं कि आपने प्रीवियस क्लासेस यानी कि सिक्स यूनिट की, फिफ्थ यूनिट की सारी क्लासेस आपने देखी होंगी, क्योंकि जो आपका सिक्स्थ यूनिट है वो आपके इस यूनिट से टॉपिक उसका कोरिलेट करता है, यानी कि मिलता जुलता है। ठीक, pharmacognosy जिसका मतलब होता है pharmacognosy, यानी कि अगर हम pharmacognosy को अच्छे से समझने का प्रयास करें, यानी कि अगर pharmacognosy को हम लोग दो वर्ड में डिवाइड कर दें, ठीक, तो फार्माकॉन का मतलब होता है ड्रग या फिर आप कह सकते हैं कि मेडिसिन। ठीक, तो यहाँ पे जो है कि pharmacognosy को अगर हम दो पार्ट में बांटें तो पहला पार्ट होगा फार्माकॉन, ठीक, क्या होगा, फार्माकॉन होगा, ठीक, फार्माको होगा, जिसका मतलब होगा ड्रग या फिर मेडिसिन। दूसरा वर्ड होगा आपका जिनोसी, या फिर इसको कह सकते हैं आप जिनोसिस, ठीक, जिनोसिस, जिसका मतलब होता है नॉलेज, यानी कि आप कह सकते हैं कि नॉलेज ऑफ ड्रग्स या फिर आप कह सकते हैं कि knowledge of medicine is called as pharmacognosy, यानी कि ड्रग के बारे में, मेडिसिन्स के बारे में जानकारी प्राप्त करना क्या कहलाता है, pharmacognosy कहलाता है। इतना बात आपको समझ में आया कि pharmacognosy क्या होता है। यानी कि आप अगर देखें जो pharmacognosy है यह एक ग्रीक वर्ड है जो दो ग्रीक वर्डों से मिलकर बना है। पहला है फार्माकॉन और दूसरा है आपका जिनोसी। फार्माकॉन का मतलब होता है ड्रग या फिर नॉलेज, और जिनोसिस का मतलब होता है, सॉरी, फार्माकॉन का मतलब होता है ड्रग और जिनोसिस का मतलब होता है नॉलेज, यानी कि नॉलेज ऑफ ड्रग क्या कहलाता है आपका, pharmacognosy कहलाएगा। यानी कि अगर pharmacognosy का आपको मीनिंग लिखना हो, यानी कि इसका डिफिनेशन लिखना हो, तो आप लिख सकते हैं कि the pharmacognosy is a Greek word and pharmacon means medicine और ड्रग एंड जिनोसी मतलब क्या होगा, knowledge. It means knowledge of drug, या फिर आप कह सकते हैं कि knowledge of medicine is called as pharmacognosy.
आगे समझते हैं हम लोग। अब आप कहेंगे भाई ठीक, pharmacognosy का मतलब आपको समझ में आया। अब बात करते हैं कि जो आपका यूनिट है pharmacognosy, इसमें आपको पढ़ना क्या है। ठीक, pharmacognosy आपका एक यूनिट है जिसमें आपको पढ़ना क्या है, इसके बारे में हम आपके साथ डिस्कशन कर रहे हैं। ठीक, तो जो pharmacognosy है इसमें आपको पढ़ना है क्रूड ड्रग के बारे में। किसके बारे में? क्रूड ड्रग के बारे में आपको पढ़ना है। आपने सिलेबस इसका देखा होगा, उसमें दिया है क्रूड ड्रग। अब बात करते हैं कि भाई क्रूड ड्रग क्या होगा, यानी कि अब आप कहेंगे कि क्रूड ड्रग होता क्या है। ठीक, तो क्रूड ड्रग आप उसको कहेंगे, ठीक, यानी कि क्रूड ड्रग किसको कहेंगे? क्रूड ड्रग आप कह सकते हैं कि कच्चा मेडिसिन या फिर कच्चा ड्रग, यानी कि क्रूड का मतलब ही होता है कच्चा। ठीक, आपने सुने होंगे कई जगह क्रूड ऑयल, यानी कि रॉ मटेरियल जिसको हम लोग कहते हैं कच्चा, यानी कि कच्चा ड्रग, ड्रा आप कह सकते हैं कि रॉ मेडिसिन, ठीक, कच्चा मेडिसिन या फिर कह सकते हैं आपको क्रूड ड्रग। ठीक, तो जो क्रूड ड्रग होता है वो नेचुरल रिसोर्सेज से प्राप्त होते हैं। ठीक, क्रूड ड्रग क्या होता है ये समझ में आया कि भाई कच्चा मटेरियल, अब ये नेचुरल रिसोर्स से पाया जाता है। नेचुरल रिसोर्स क्या हो सकता है भाई? नेचुरल रिसोर्स हो सकता है, इसमें प्लांट हो सकता है। प्लांट होंगे तो कौन से प्लांट होंगे? मेडिसिनल प्लांट होंगे। इसके अलावा कुछ एनिमल्स होंगे, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, ठीक, कुछ बायोटेक्नोलॉजिकल टेक्नोलॉजिकल रिसोर्स के द्वारा या फिर आप कह सकते हैं कुछ मिनरल्स के द्वारा प्राप्त क्रूड ड्रग हो सकते हैं। यानी कि कुछ पांच प्रकार के क्रूड ड्रग्स आपसे जो रिसोर्स होता है क्रूड ड्रग का, कि जो क्रूड ड्रग होते हैं वो पांच तरीके से प्राप्त किया जाता है। पहला होता है कि भाई प्लांट के द्वारा या एनिमल के द्वारा, ठीक, एनिमल के द्वारा प्राप्त किया जाए। थर्ड नंबर पे आपका आता है भाई माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा प्राप्त किया जाए, ठीक, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा। फोर्थ नंबर पे आपका आ जाता है भाई बायोटेक्नोलॉजिकल द्वारा, बायोटेक्नोलॉजिकल रिसोर्स के द्वारा, या फिर आप कह सकते हैं कि मिनरल्स द्वारा प्राप्त किए जाए। ये सब क्या है? क्रूड ड्रग के रिसोर्स है, यानी कि इन सबसे क्रूड ड्रग प्राप्त किए जाते हैं। तो ये पांच आपके क्या है? क्रूड ड्रग के सोर्स है।
तो जो आपका pharmacognosy है इसमें मैंने आपको पांच प्रकार के क्रूड ड्रग के बारे में बताया, यानी कि इनसे आपको प्राप्त किए जा सकते हैं। लेकिन आपके सिलेबस में पढ़ना किस पे है, मेडिसिनल के बारे में, यानी कि मेडिसिनल कौन कौन से प्लांट है जो कि आपको क्रूड ड्रग में पाए जाते हैं। अब जो क्रूड ड्रग हो सकता है वो हो सकता है कि भाई पूरा प्लांट ही हो क्रूड ड्रग के रूप में, यानी कि कच्चा प्लांट के रूप में, या तो उसका कोई प्लांट पार्ट जैसे स्टेम हो सकता है, लीफ हो सकता है, रूट हो सकता है, बार्क हो सकता है, उसका बड हो सकता है, फ्लावर हो सकता है, राइजोम हो सकता है, यानी कि प्लांट का कोई भी पार्ट हो सकता है किसके रूप में, मेडिसिनल के रूप में। क्रूड ड्रग के बारे में एक बात और हम लोग आपके साथ डिस्कशन कर लेते हैं। जो क्रूड ड्रग होता है वो मैंने बताया कि नेचुरल रूप से प्राप्त हुआ होता है। जो आपने प्राप्त किया क्रूड ड्रग या कि नेचुरल रूप से, यानी कि प्लांट को मान लीजिए आपने प्राप्त किया, तो क्रूड ड्रग और ठीक क्रूड ड्रग और अगर आपसे हम लोग ड्रग के क्रूड ड्रग और अगर हम ड्रग के बारे में आपको डिफरेंस पूछे तो आप बताएंगे कि भाई क्रूड ड्रग और ड्रग में क्या डिफरेंस है। तो आप कहेंगे भाई कच्चा मटेरियल क्या है, क्रूड ड्रग है, और जो ड्रग होता है वो क्या होता है, वो भाई डिफरेंट प्रोसेस के बाद उसको बनाया जाता है। जैसे जो क्रूड ड्रग होता है इसमें केवल दो प्रोसेस होता है। कहने का मतलब जैसे आपने कोई ड्रग मेडिसिनल प्लांट पाया तो आप उसको सुखा दें, भाई आपको पता है भाई अगर कोई मेडिसिनल प्लांट होगा तो वो हरा होगा, मॉइस्चर होगा, तो उसको आप सुखा सकते हैं और उसके साइज को छोटा कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। यानी अगर बड़ा सा प्लांट है तो आप उसको छोटे छोटे पीस में काट सकते हैं और उसको क्या सक-, कर सकते हैं, सुखा सकते हैं। तो यही दो प्रोसेस होती है क्रूड ड्रग में। और जो ड्रग होता है उस पर भाई हो सकता है कुछ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट मिलाया जाए, उसको रिफाइनिंग किया जाए, डिफरेंट प्रोसेस के बाद ड्रग को बनाया जाता है। यानी कि ड्रग, क्रूड ड्रग उसे कहेंगे जो कि नेचुरल रिसोर्स से पाया जाए, अगर उसमें कोई परिवर्तन किया जाए तो उसमें केवल दो परिवर्तन किए, किए जा सकते हैं। पहला है कि उसको भाई ड्राई किया जाए, सुखा दिया जाए, और दूसरा है कि क्या किया जाए, उसको पहले सुखा दिया जाए, दूसरा उसके साइज को छोटा कर दिया जाए। तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, क्रूड ड्रग बोलेंगे। ठीक, तो आपको क्रूड ड्रग के बारे में एक कॉन्सेप्ट बन गया होगा। और pharmacognosy के बारे में, तो pharmacognosy क्या है, नॉलेज ऑफ ड्रग या फिर मेडिसिन। अब जो वो ड्रग होगा वो क्रूड ड्रग के रूप में होगा, यानी कि कच्चा मटेरियल के रूप में होगा।
तो आइए इन सब बातों को हम लोग बात लैंग्वेज से समझ लेते हैं, फिर इस प्रोसेस को यानी कि इस लेक्चर को, इस क्लास को एंड करते हैं। तो है भाई, the word pharmacognosy is derived from two Greek word pharmakon means drug और मेडिसिन एंड जिनोसी मीन्स होता है नॉलेज। यानी कि जो आपका pharmacognosy है ये दो ग्रीक वर्डों से मिलके बना है। पहला है फार्माकॉन जिसका मतलब है मेडिसिन या फिर ड्रग, और दूसरा है जिनोसी जिसका मतलब होता है नॉलेज। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर हम फार्माकॉन की मीनिंग पूरा पूछे तो आप कहेंगे नॉलेज ऑफ ड्रग या फिर medicine, is called as pharmacognosy. आगे बढ़ते हैं, the term pharmacognosy was first time used by, जो pharmacognosy वर्ड है इसको सर्वप्रथम किसने यूज किया था? तो आप कहेंगे भाई इसका स्मिड एक साइंस वैज्ञानिक थे, इन्होंने सर्वप्रथम जो है कि pharmacognosy का नाम यूज किया। कब किया था? 1881 में। उनकी एक बुक थी, उन्होंने उस बुक में pharmacognosy के बारे में बताया जिसका नाम है लेहर बंच डर मटेरिया मेडिका। ठीक, लेहर बंच डर मेटिरा मेडिका सॉरी मेटिरा मेडिका इनका एक बुक था, उस उन्होंने उसमें यूज किया। और, और एक साइंटिस्ट थे बाये, और एक लोग थे, उन्होंने अपने बुक में उसका जो है कि उसके बारे में बताया जिनका नाम है एनोथेस सेडर। एनोथेस सेडर, इन्होंने अपने बुक में 1885 में pharmacognosy के बारे में बताया। उनका बुक था एमालेक्ट फार्माकोजिनोस्टिका। ठीक, एमालेक्ट फार्माकोजिनोस्टिका, ये दो बुक यानी कि दो साइंटिस्ट थे, एक ने 1811 में और दूसरे ने 1815 में pharmacognosy के बारे में अलग-अलग बुक में डिस्कस किया। आगे बढ़ते हैं, pharmacognosy is the study of crude drug, यानी कि pharmacognosy जो है उसमें क्रूड ड्रग के बारे में स्टडी की जाती है और ये पता लगाया जाता है, ये भी जाना जाता है कि भाई किस किन चीज़ों से क्रूड ड्रग प्राप्त किया जाता है। तो मैंने बताया था कि भाई मेडिसिनल प्लांट से प्राप्त किया, किया जाता है, एनिमल से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से और बायोटेक के द्वारा, या फिर नेचुरल रिसोर्सेज में आप कह सकते हैं कि आप कह सकते हैं कि भाई एनिमल के द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा, प्लांट द्वारा, बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा और मिनरल्स के द्वारा pharmacognosy से क्रूड ड्रग को प्राप्त किया जाता है। आगे है the American Society pharmacognosy defined pharmacognosy as common, यानी कि जो अमेरिकन सोसाइटी है इसमें pharmacognosy को किस प्रकार से डिफाइन करते हैं।
American Society pharmacognosy defined pharmacognosy as common the study of physical, chemical, biotechno biochemical, biological property of drug और ड्रग सब्सटेंस। यानी कि जो अमेरिकन सोसाइटी है वो बताती है कि भाई अगर आप फिजिकली रूप से, केमिकल रूप से और बायोकेमिकल रूप से, बायोलॉजिकल रूप से किसी ड्रग के बारे में या फिर उसके सब्सटेंस के बारे में या फिर उसके ओरिजिनल नेचुरली ओरिजिन के बारे में डिस्कस करते हैं, सर्च करते हैं, उसको कहते हैं हम लोग न्यू न्यू ड्रग्स। तो ये क्या है आपका पूरा pharmacognosy के बारे में रहा। इसमें आपको पढ़ना है कि सोर्स ऑफ क्रूड ड्रग, यानी कि क्रूड ड्रग कैसे प्राप्त किए जाते हैं, क्या उसका सोर्स है। तो अगले लेक्चर में जो हमारा मेन टॉपिक होगा, ये तो केवल आपको मैंने उसके कह सकते हैं कि यूनिट के बारे में बताया कि क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। जो आपका मेन लेक्चर होगा वो होगा क्रूड ड्रग के सोर्स के बारे में। तो अगले लेक्चर में उसके सोर्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आपकी कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए तो इसका पीडीएफ नोट्स मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप वहां से डाउनलोड करके अपने तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने मित्रों के साथ जो आपके साथ bsc4thsem की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में नए लेक्चर के साथ।